नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं अपने YouTube channel everything hindi पर आपका। मैं हूं अजय। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आपसे क्रिप्टो करेंसी में बैंकिंग में कौन-कौन सी सावधानियां आपको रखनी है जिससे कि आपका अकाउंट ना हो ब्लॉक, क्योंकि कई सारे लोगों का अकाउंट हो रहा है ब्लॉक। दूसरा हम बात करेंगे Polkadot के बारे में, जो खबरें चारों तरफ से आ रही हैं, तो क्या आपको इस समय बाय करना चाहिए। तीसरा हम बात करेंगे LaunchPad के बारे में, और चौथा हम बात करेंगे Coin Switch ऐप के बारे में, और पांचवा हम बात करेंगे कब आपको बाय और सेल का ऑर्डर लगाना है, और लास्ट में बात करेंगे किस एक्सचेंजर पर कितने चार्जेस हैं, किस में कम है और किस में ज़्यादा हैं, कौन सा एक्सचेंजर आपको रखना चाहिए जिसमें चार्जेस सबसे कम हो। तो ये वीडियो आज की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इसमें जो भी पॉइंट्स हम चुन कर लाए हैं वो सब के सब आपके काम के हैं, क्योंकि आप सब क्रिप्टो करेंसी के एक्सचेंजर को इस्तेमाल करते हैं और क्रिप्टो करेंसी में कुछ ना कुछ इनकम करना चाहते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बैंकिंग की, और बैंकिंग क्रिप्टो करेंसी में कितनी इंपॉर्टेंट है ये हर कोई जानता है, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी में जो भी फ़ायदा और नुकसान होता है वो बैंकिंग से ही जुड़ा होता है। फ़ायदा हुआ तो आप विड्रॉल लेंगे बैंकिंग में, और अगर क्रिप्टो करेंसी खरीदनी है तो क्रिप्टो करेंसी को खरीदने के लिए आप ट्रांसफ़र करेंगे पैसा बैंकिंग से। तो 4 मार्च 2020 को क्रिप्टो करेंसी के फेवर में, क्रिप्टो करेंसी के जो प्रेमी उनके फेवर में सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दिया था कि क्रिप्टो करेंसी का ट्रेडिंग करने में बैंकिंग हेल्प करेंगी। जो सुप्रीम आरबीआई ने रोक लगा रखी थी कि कोई भी ट्रांजेक्शन बैंकिंग के थ्रू नहीं होगा, तो जो रोक लगी थी वो क्रिप्टो करेंसी पर नहीं थी, वो सिर्फ बैंकिंग के ट्रांजैक्शन पर थी कि कोई भी क्रिप्टो करेंसी को बाय करने के लिए बैंक से हेल्प ना ले पाए। तो जो रोक थी वो सिर्फ बैंकिंग की तरफ से थी। क्रिप्टो करेंसी पर कोई भी कंट्री बैन नहीं लगा सकता, डिसेंट्रलाइज प्रोजेक्ट है ये। तो बात करते हैं आपको कैसा इसमें सावधानी रखनी है जिससे कि आपकी क्रिप्टो करेंसी में कोई भी दिक्कत आने वाले समय में ना आए। ध्यान रखिए, जब भी कभी आप क्रिप्टो करेंसी को बाय करने के लिए अपने अकाउंट से पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो उसमें आपको रिमार्क जो ऑप्शन आता है उसमें कोई भी एक्सचेंजर का नाम नहीं लिखना है, क्रिप्टो करेंसी नहीं लिखना है, बिटकॉइन नहीं लिखना है, कोई भी कॉइन का नाम नहीं लिखना है। रिमार्क में कोई ऐसा शब्द नहीं यूज़ करना है जो क्रिप्टो करेंसी रिलेटेड हो, क्योंकि आज की तारीख में भी कई सारी प्राइवेट ऐसी बैंकें हैं जो क्रिप्टो करेंसी के ट्रांजैक्शन अगर ज़्यादा हो रहे हैं तो उन पर रोक लगा देती है। उसके बाद फिर आपसे कई सारे के सवाल होते हैं, आखिरी में वो मसला सॉल्व हो जाता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ चुका था 4 मार्च 2020 को। इसकी पूरी कॉपी सुप्रीम कोर्ट की जो वेबसाइट है उस पर अवेलेबल है। आप 4 मार्च का उसमें सर्च करेंगे तो 5वें नंबर का सीरीज़ का जो केस है वो उसमें पूरा पीडीएफ फॉर्म में 180 पेजेस का है।
पूरा का पूरा आप डाउनलोड कर सकते हैं। ज़रूरत पड़े तो मुझे बताइएगा, मैं link आपको दे दूंगा। तो बात करते हैं आप कैसे अपने ट्रांजैक्शन को सेव कर सकते हैं। वैसे तो अगर आप क्रिप्टो करेंसी में बिगिनर से थोड़ा सा आगे बढ़ गए हैं तो आपको अब कोई ऐसा एक्सचेंजर कोई क्या बल्कि सीधे Binance ही चुन लीजिए, क्योंकि नंबर वन एक्सचेंजर है Binance. तो Binance को क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि Binance पर एक ऑप्शन है पी टू पी, जिसको बोलते हैं पीयर टू पीयर या पर्सन टू पर्सन। अब पर्सन टू पर्सन में कैसे ट्रांजैक्शन होता है, कैसे बैंकिंग होती है, आप समझिए। सपोज़ कोई ए बंदा है और बी बंदा है और ये क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज है, तो तीन लोगों के बीच में एक्सचेंज कैसे होता है आप समझिएगा। ए ने क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजर को पैसा नहीं भेजा, ए ने बी को भेजा और बी ने सीधे एक्सचेंजर को भेज दिया। यानी कि पी टू पी में क्या होता है, पर्सन टू पर्सन कॉन्टैक्ट होता है, कोई भी क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजर से कॉन्टैक्ट नहीं होता। तो इस तरीके से जो भी आपका एक्सचेंजर है, Binance है या कोई भी और जिसमें पी टू पी का सर्विस हो, उसको आप यूज़ करिए। उससे क्या होगा, सीधे आपका क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजर से ट्रांजैक्शन नहीं होगा, तो ये काफ़ी हद तक आपके ट्रांजैक्शन को बचाएगा, सेव करेगा और आगे आने वाले समय में कोई भी कोई दिक्कत बैंकिंग ओवर से नहीं आने वाली है। नेक्स्ट जो अपडेट है वो Polkadot के बारे में है और Polkadot के बारे में आज की तारीख में हर एक यूट्यूबर और हर एक न्यूज़ अपना पेज पर यही डाले हुए हैं कि Polkadot पंप अप होगा, आप खरीद लीजिए, Polkadot पंप अप होगा, आप खरीद लीजिए। इस तरीके की वीडियो लोग बना रहे हैं या यूट्यूब पर या कई सारी जगह पर मिल रही है। तो आप अगर Polkadot का चार्ट खोलेंगे तो आप देखेंगे पिछले हफ्ते वो 500 पर था और अभी 1200 पर है। तो जो पंप अप होना था वो हो चुका है तकरीबन, अब बहुत ज़्यादा पंप अप की चांस नहीं है। तो अगर आप बाय करें तो पैनिक बाय मत करें, पूरा चार्ट एनालिसिस करें। और XRP की एक न्यूज़ आपने सुनी होगी, आज से करीबन महीना भर पहले आई थी, जिसमें XRP के बारे में कुछ केसेस के बारे में आपने सुना होगा। तो XRP लोगों ने बेचना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से उसका प्राइस फोर्टी टू रुपीज़ से बारह रुपये तक चला गया था, लेकिन आज वापस वो मीडियम अपना बीस बाईस रुपये पर है और आगे थोड़ा और रिकवर करे करने वाला है। तो इस तरीके की खबरों से क्या होता है कि एकदम से लोग पैनिक बाय करते हैं और पैनिक सेल करते हैं, जिसकी वजह से कोई भी कॉइन का प्राइस पंप या डंप हो सकता है। तो आप जब भी कभी पंप या डंप में कॉइन खरीदें तो पूरा चार्ट एनालिसिस करें, किसी की वीडियो से इतना मोटिवेट मत हो कि एकदम से बाय कर लें, पूरा चार्ट एनालिसिस करके ही बाय करें, क्योंकि आपके सामने उदाहरण है। अगर आप Binance के यूज़र हैं तो मैं आपको एक पॉइंट और बता देता हूँ। Binance में एक ऑप्शन है LaunchPad का। कोई भी कॉइन जब लॉन्च होता है तो उसके बाद ख़रीदने के समय आप उसको स्टेक करते हैं Binance के LaunchPad पर, तो आपको कॉइन का जो इंटरेस्ट होता है, कॉइन जो बढ़ता है, जैसे पचास रुपये पर आपने कॉइन खरीदा जो बढ़ रहा है वो तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ स्टेक करने पर कुछ परसेंटेज और मिलता है। जितने भी दिन आप उसमें स्टेक करते हैं, मिनिमम स्टेक करने का दिन होता है थर्टी। तो इस समय उसमें बहुत सारे ऑप्शन चल रहे हैं। जो भी कॉइन आप खरीदें, खरीदने के बाद आप कोई भी कॉइन ऐसा खरीदते हैं कि आपको अभी इमीडिएट नहीं बेचना है, चाहे वो बिटकॉइन हो, चाहे वो BNB का Binance कॉइन हो, चाहे USDT हो, चाहे टीथर हो, कोई भी कॉइन हो ऐसा, जिसको आप कुछ दिन होल्ड करना चाहते हैं तो डबल प्रॉफिट चाहिए, तो उसमें आप लॉन्च पैड में स्टैक कर दें तो आपको मार्केट का जो फ़ायदा है वो तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में उस पर एक फिक्स्ड परसेंटेज इंटरेस्ट भी मिलेगा। तो लॉन्च पैड के बारे में आप इस तरीके से देख सकते हैं, ये Binance पर एक फीचर्स अवेलेबल है लॉन्च पैड का। अब आप सबका एक नेक्स्ट बहुत सवाल आ रहा है मेरे पास कि Coin Switch कैसा है, Coin Switch कुबेर ऐप जो है ये कैसा है, कैसे ये काम करता है। तो मैं आपको बता दूं, आप जो क्रिप्टो बाय सेल कर रहे हैं ये कोई आ, खेल नहीं कर रहे हैं, ये को ये एक रियल मनी से रियल चीज़ बाय कर रहे हैं। प्रॉफिट होता है तो वो रियल होता है, लॉस होता है तो बिल्कुल रियल ही होता है। तो इसके लिए आप जब भी कोई वैलेट चुने तो उस फील्ड का टॉप का वैलेट चुने। अगर आप बिगनर हैं तो मैंने बताया बिगनर के लिए ज़ेबपे है, और अगर आप एक्सपर्ट हो गए हैं तो उसमें टॉप का जो इंटरनेशनली वैलेट है वो है Binance. तो उससे पहले जो भी कॉइन के ऐप मार्केट में आ रहे हैं, Coin Switch या जितने भी एक्स वाई जेड कॉइन हैं, कॉइन के ऐप हैं, उनको आपको मैं इसीलिए बोल रहा हूँ कि थोड़े से कॉइन के बदले, क्योंकि आप जब भी लॉगिन करेंगे इसमें कुछ कॉइन आपको मिलेंगे तो उनका आप एंजॉय करिए, वो उसमें कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप उसको इस तरीके से मत लीजिए कि आप उसमें बिल्कुल लग के ट्रेडिंग कर रहे हैं। हाँ, हो सकता है आपके लिए वो फीचर्स जो उसमें दे रहा हो वो सब आपको आसानी से समझ में आ गए हों, लेकिन कई सारे आप Coin Switch को सर्च करेंगे तो स्कैम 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 करके बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, और वो सारे वीडियो में यही लोग बता रहे हैं कि उनका पैसा इस तरीके से होल्ड हो गया, क्योंकि कोई भी कॉइन कंपनी वो कमाने के लिए आई है, और आज की तारीख में जितने भी कॉइन कंपनियां हैं वो सब गलत गलत तरीके से लोगों का पैसा होल्ड कर रहे हैं और जिससे लोगों का नुकसान हो रहा है। तो आपको मैं रिकमेंड करता हूं कि कोई भी ऐप जो यूज़ करें वो देख लीजिए कि नंबर वन, नंबर टू, नंबर थ्री जब अवेलेबल है तो हम इतना नीचे क्यों जाए जो अभी अभी शुरू हुआ है और आपको इंटरेस्ट जगाने के लिए, लालच दिलाने के लिए ऐसे ऐसे ऑफ़र दे देता है कि उस ऑफ़र में आप फंस जाएं, आपका पैसा फंस जाए, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि जितने भी एक्स वाई जेड ऐप हैं उनको मत इस्तेमाल करिए। जो भी इस फील्ड के बापू हैं, जो इस फील्ड के रियल हैं, जो मतलब टॉप ऑफ द लाइन बैठे हुए हैं, उन सबको ऐप को यूज़ करिए, क्योंकि वो सब भी इसी तरह फ्री हैं, अपना कमीशन चार्जेस जो लेते हैं वो लेते हैं। तो Coin Switch के बारे में मेरी राय यही है कि जब अवेलेबल है और सारे ऐप फ्री में अवेलेबल हैं कुछ चार्जेस देकर कमीशन के, तो आपको आड़े टेढ़े ऐप का कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, कोई भी ऐप यूज़ करिए वो उस दिन तक का, जब तक आपको उसका एयर ड्रॉप या कोई भी उसका फ़ायदा मिल रहा हो तो उसको यूज़ करिए, लेकिन आप मूव ऑन उसी पर करिए जो आपका फ्यूचरिस्टिक लगे। जो अब एक सेकंड लास्ट टिप के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, crypto currency daily buy sell का काम नहीं है। अगर आप सोचें कि डेली बाय और डेली सेल करेंगे तो आप फ़ायदा कम उठाएंगे, नुकसान ज़्यादा।
इसमें ये होता है कि आपको कॉइन सेलेक्ट करने के बाद पहले तो अपना कॉइन का पोर्टफोलियो बना लीजिए कि कितने कितने कॉइन कौन कौन से आपको अपने फेवरेट लिस्ट में डालने हैं। उसके बाद इन कॉइन पर नज़र रखिए। जब भी कभी पूरी मार्केट रेड हो जाए, यानी कि आ, सब कॉइन नीचे जा रहे हों, तब आपको अलर्ट हो जाना है और देखना है कि कितना ज़्यादा कॉइन गिरे। जब वो कॉइन सारे मैक्सिमम तौर पर गिर चुके हों, एकदम डेप्थ में चले गए हों, तब आपको बाय का ऑर्डर लगाना है और उसके बाद फिर अब वेट करना है। बाय करने का पैटर्न जो होता है कि जैसे जैसे गिर रहा है थोड़ा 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 आप बाय करते जाएं, लास्ट में ज़्यादा से ज़्यादा बाय कर लें। तो ये हो गया बाय का पैटर्न। उसके बाद अब होल्ड करना है। अब ये दो एक दिन मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा, फिर दो तीन दिन के बाद ऊपर जाएगा, यानी तकरीबन आपका पैसा बढ़ने में चार से पाँच दिन लगता है। उसके बाद फिर एकदम से पूरा मार्केट ग्रीन हो जाएगा और फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा, तो आपको इंतज़ार करना है। उसके उसके बाद फिर आप देखेंगे जब पूरा मार्केट ग्रीन हो चुका है और जो भी कॉइन अपने फेवरेट में डाले हैं, तो आप कम से कम इतना तो ज़रूर जानकारी में रखिए कि कोई भी कॉइन जो हमने फेवरेट में डाला ये पंप होता है तो कितना पंप होता है, उस जितना पंप होता है उसके आसपास पहुंच जाए तो आप सेल का ऑर्डर लगा दीजिए या स्टॉप लॉस लगा दीजिए कि अगर उससे नीचे आए तो सेल हो जाए, या अगर ऊपर जा रहा है तो बहुत अच्छी बात है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कॉइन बहुत ज़्यादा ऊपर चले जाए तो स्टॉप लॉस लगा दीजिए। स्टॉप लॉस लगाने से आपका नुकसान नहीं होगा। तो इस तरीके से बाय करना है। डेली बाय सेल पर मत ध्यान दीजिए। डेली बाय सेल हो सकता है लेकिन उसमें प्रॉफिट के चांसेस कम हैं। आप हफ्ते में ऐसा करिए कि एक हफ्ते के अंदर बाय और सेल कर लेना है, यानी कि जब हफ्ते में मार्केट में एक बार मार्केट पूरी डाउन जाती है उस समय बाय करिए, और जब कभी मार्केट पूरी पंप हो जाए उस समय सेल कर दीजिए। इससे आप अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट अब दोस्तों आपका सवाल अधिकतर आता है कि कौन सा ऐप यूज़ करें, कौन सा ऐप पर मुझे इंटरेस्ट लो लगेगा या नहीं लगेगा। तो सीधी सी बात है, कोई भी ऐसा वैलेट अभी तक तो नहीं मेरी नज़र में आया है जिसमें कोई भी बाय और सेल पर चार्जेस ना लगे, यानी कि सभी के सभी में चार्जेस हैं ही हैं बाय करते समय और सेल करते समय। उसके अलावा कोई चार्जेस अगर है तो वो ऐप आपके काम का नहीं है और ना ही मैंने अब तक ऐसा कोई देखा है। तो जो भी चार्जेस होता है वो बाय और सेल पर ही होता है। उसके अलावा हाँ, कभी-कभी जब पैसा ऐड करते हैं पी टू पी के थ्रू तो उसमें थोड़ा सा चार्जेस लगता है। तो ये एक उसका लैक है, ये उसका कमी है, ये हमको एक्सेप्ट करना ही होगा क्योंकि इसके अलावा कोई और ऑप्शन अभी तक तो नहीं है। हाँ, बाकी रही बात चार्जेस की, तो सभी में लगभग लगभग चार्जेस हैं और हर एक एक्सचेंजर का अपना अपना तरीका होता है कि जिससे वो उसके चार्जेस कम करता है। जैसे क्रिप्टो डॉट कॉम का तरीका ये है कि आप क्रिप्टो डॉट कॉम के कॉइन खरीद लेंगे तो आपकी फ़ीस जो लगती है एक रुपया सपोज, तो पच्चीस पैसे लगेगी। इसी तरह Binance पर भी है। Binance पर बी एन बी कॉइन अगर आपने होल्ड करके रखा हुआ है तो जो भी चार्जेस होगा वो एक रुपये की बजाय पच्चीस पैसे यानी कि 75% डिस्काउंट हो जाता है आपके शुरुआत के तीन साल तक के लिए। तो इस तरीके से चार्जेस तो लगते ही लगते हैं, कोई भी एक्सचेंजर आज की तारीख में फ्री नहीं है जो मेरी नज़र में हो। तो दोस्तों यही थे सारे अपडेट। उम्मीद करता हूँ ये सारे अपडेट आपको बहुत पसंद आए होंगे। और वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल आपके मन में हो तो नीचे कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।